गुड़गांव में निवेश करने वाले या करने की मंशा रखने वालों के लिए अब एक खुशखबरी है।
HUDA यानी Haryana Urban Development Authority ने सदर्न पेरिफेरल यानी कि SPR का काम पूरा करने का रास्ता साफ कर दिया है।
चाणक्य, आप तो हाल ही में इस स्टोरी को करने के लिए वहां गए भी थे, तो कितना काम वहां पर रुका हुआ था और कितना असर पड़ रहा है?
जी, एक छोटा सा स्ट्रेच था 300 मीटर का, जहां पर अब 11 फीट रोड बना दी गई है HUDA ने, जिसको मोटरेबल कर दिया है। यानी कि अब आप गोल्फ कोर्स रोड एक्सटेंशन से आप जा सकते हैं NH8 सीधा, बिना किसी रुकावट के, बिना लंबा रास्ता लिए। एकदम एक शॉर्टकट जो रास्ता बनना चाहिए था SPR का, अब वो बन चुका है। अब प्रॉपर जो रोड है वो अब वहाँ पे बन जाएगी कुछ समय बाद। तो देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
इन ढांचों के गिराने के साथ हरियाणा विकास प्राधिकरण ने आखिरकार 16 किलोमीटर लंबी सदर्न पेरिफेरल रोड की अंतिम अड़चन हटा दी है। रामबीर की धानी के जिन जमीन मालिकों की वजह से 300 मीटर लंबी पट्टी पर काम ठप पड़ा था, अब वो अपने प्लॉट खाली कर रहे हैं।
SPR जहाँ तक रोड की बात है, लगभग सारा बना हुआ है। सिर्फ 300 मीटर का टुकड़ा रामबीर की ढाणी, वहाँ पर एक्सेस नहीं थी, लोगों को जाने नहीं दे रहे थे। उतने स्ट्रेच को भी हमने 11 फीट वाइड रोड बनाकर क्लियर कर दिया है। आज के दिन आप NH8 तक जा सकते हैं।
इलाके की कनेक्टिविटी को और बेहतर करने के लिए HUDA ने अतिरिक्त जमीन ली है, जिस पर क्लोवर लीफ प्रोजेक्ट बनाने का प्रस्ताव है। इसके अलावा सेक्टरों के लिए प्रमुख सड़कें भी बनाई जाएंगी।
एक बैठक हुई NHAI के साथ में और उन्होंने क्लोवर लीफ इस जगह पर बनाना है, जिसके लिए हमने ज़मीन एक्वायर कर ली है और उसकी इंटीमेशन NHAI को हमने भेज दी है कि आप इस पर काम करें। वो DPR बना रहे हैं और उम्मीद है कि उस पर जल्दी वो काम शुरू कर पाएंगे।
इस सड़क के बनने से फरीदाबाद, दिल्ली और गोल्फ कोर्स रोड के हजारों यात्रियों को फायदा होगा। बिल्डर भी राहत की सांस ले रहे हैं और उनके प्रोजेक्ट्स में लोग दिलचस्पी दिखाने लगे हैं।
There's already a buoyancy in the mood of
पहले से ही हमारे मौजूदा खरीदारों के हौसले बुलंद थे, अब वो आगे आ रहे हैं और कह रहे हैं कि SPR में हमारे प्रोजेक्ट्स पर ऑफिस खोलना चाहते हैं। वहां पर कमर्शियल स्पेसेस के लिए काफी पूछताछ हो रही है।
inquiries coming in for opening up commercial spaces there.
HUDA को उम्मीद है कि साल के अंत तक द्वारका एक्सप्रेसवे के जमीन विवाद को भी निपटा लिया जाएगा। अगर ऐसा हो जाता है तो गुड़गांव रीयल इस्टेट बाजार में फिर से तेजी आ सकती है। चाणक्य भाटिया की रिपोर्ट, NDTV.
आज से हमारे शो में हमारा साथ देंगे नए एक्सपर्ट।
Property India के आगे के सफर में हमारा साथ देंगे हमारे नए नॉलेज पार्टनर।
Property India देश के पहले रीयल इस्टेट प्रोग्राम का नया नॉलेज पार्टनर है लाइजस फोरस। पंकज कपूर ने लाइजस फोरस की स्थापना की और ये देश की प्रमुख नॉन ब्रोकिंग रिसर्च कंपनी है जो रीयल इस्टेट के आंकड़ों की समीक्षा करती है।
देखिए, हम एक non broking realty research company है और करीब 17,000 projects across India on quarterly basis पे मॉनिटर करते हैं एंड करीब 55 सिटीज़ जो सेंसस सिटीज़ हैं उसका ये डेटा होता है। और एक तरीके से हम ज़्यादातर रिस्क एडवाइज़र हैं जो बैंक्स, HFC के साथ काम करता है और डेवलपर के साथ भी हम ब्रोकिंग नहीं करते। हम जो कंसल्टिंग होती है, बेस्ट यूज़, फिजिबिलिटी और जो जब वो प्लॉट खरीदते हैं क्या बनाएं, इस तरीके की कंसल्टेंसीज देते हैं।
देश भर में फैले दफ्तरों के जरिए ये कंपनी हर तिमाही लगभग 17,000 प्रोजेक्ट्स की वैज्ञानिक तरीकों से दामों और रुझान का आकलन करती है। और अब लाइजेस फोरस की इसी महारत का फायदा Property India के जरिए आपको मिलेगा, जहां आपको रीयल इस्टेट बाजार की सारी खबरें मिलने के साथ साथ इन आंकड़ों के आधार पर आपके सवालों के भरोसेमंद जवाब मिलते रहेंगे।
आपने जो सवाल पूछे उन सवालों के जवाब हम आपके लिए लेकर आए हैं और इसके लिए हमारे साथ हैं हमारे नए नॉलेज पार्टनर लाइसेंस फोरस के बिजनेस हेड नॉर्थ और डायरेक्टर आकाश बंसल। आकाश, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस शो में Property India पर।
धन्यवाद चाणक्य।
तो चलिए बिल्कुल वक्त बर्बाद नहीं करते हैं, पहला सवाल ही ले लेते हैं। आकाश, हमें जो सवाल भेजा है वो सोनल कटोच ने भेजा है एक ईमेल के ज़रिए, और उनका कहना है कि उन्हें चंडीगढ़ में प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहती हैं वो, और उनका बजट जो है वो 40 से 50 लाख का है। आपकी क्या सजेशंस हैं?
देखिए, 40 से 50 लाख में प्रॉपर चंडीगढ़ में तो घर मिलना बहुत मुश्किल है, because वहाँ पे ज़्यादातर या तो बंगलोज मिलते हैं या फिर फ्लोर्स हैं जिनके प्राइसेस आप अगर देखें तो 40-50 लाख से ऊपर की रेंज में जाते हैं। तो बट मैं रेकमेंड करूँगा कि आप जो मोहाली का एरिया है उसे भी आप देखें, क्योंकि मोहाली ही एक ऐसा एरिया है जो प्राइवेट डेवलपमेंट के हिसाब से अच्छा डेवलप भी हो रहा है और ये नेशनल हाईवे 21, नेशनल हाईवे 22 और लुधियाना रोड और अमृतसर रोड से अच्छी तरह से कनेक्ट भी कर रहा है। और अगर आप देखें तो सरकार की तरफ से वहाँ पे काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर के भी इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट तकरीबन 306 एकड़ में वहाँ पे डेवलप होने वाला है, जिससे इंटरनेशनल मार्केट भी मोहाली की रीयल इस्टेट में इन्वेस्ट करना शुरू कर देगी। और उसके अलावा वहाँ पे नॉलेज सिटी सेक्टर 81 में और जो काफ़ी रिटेल और कमर्शियल डेवलपमेंट उस एरिया में आ रही है। तो अगर हम आंकड़ों की बात करें तो तकरीबन 66 प्रोजेक्ट हैं मोहाली में, जिसमें टोटल सप्लाई 20,891 यूनिट्स की है और अनसोल्ड इन्वेंट्री 7,891 यूनिट्स की है। अगर इन्वेंट्री ओवरहैंग की बात करें तो तकरीबन 34 महीने की इन्वेंट्री ओवरहैंग है और वेटेड एवरेज प्राइस पूरे मोहाली का तकरीबन 2,865 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चल रहा है। और अगर हम पिछले 3 साल का एनुअलाइज्ड रिटर्न देखें तो तकरीबन 0.3% का ग्रोथ इस मार्केट ने देखा है पर एनम के हिसाब से। अगर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ready to move in projects में जाएं मोहाली के अंदर, और जो एरियाज़ मैं रेकमेंड करूंगा वो या तो खरड़ लांडरा रोड है या फिर लांडरा बनूड़ रोड है। तो इसमें हमने जो project ready to move in choose किए हैं वो एक है KSB royal Heights, जो कि KSB Soni builders ने बनाया है। ये सेक्टर 126 मोहाली के अंदर लोकेटेड है। इसका प्राइस 2667 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से है और आपको इसमें 3 BHK unit 1800 square feet का मिल जाएगा। और ये एक 9 फ्लोर के 18 टावर्स हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर। तो इसमें आपको सारी एमिनिटीज़ जैसे कि क्लब हाउस, स्विमिंग पूल, ये सब एमिनिटीज़ भी आपको मिल जाएंगी। दूसरा प्रोजेक्ट जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो है सनी हाइट्स, जो कि तकरीबन 1800 एकड़ की सनी इंक्लेव टाउनशिप के अंदर मौजूद है और ये भी एक ready to move in project है। इसका प्राइस 2539 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से है और इसमें टोटल यूनिट्स 216 यूनिट्स हैं और 3 BHK आपको इसमें 1497 स्क्वायर फीट का मिल सकता है। इसमें भी आपको सारी इन्वेंट्री, सारे फैसिलिटीज़ जैसे कि क्लब हाउस, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, क्योंकि ये 1800 एकड़ की एक बड़ी टाउनशिप है तो इसमें आपको हर तरह की फैसिलिटीज़ भी मिल जाएंगी। तीसरा प्रोजेक्ट जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो है North Valley project by SBP group. इसका प्राइस 2321 रुपये पर स्क्वायर फीट है और इसमें टोटल यूनिट 430 हैं और इसमें आपको 3 BHK 1800 square feet में मिल जाएगा। इसमें भी आपको सारी एमिनिटीज़ मिल जाएंगी।
तो कई सारे विकल्प आपके पास मौजूद हैं इस बजट में, 40 से 50 लाख के बजट में 3 BHK के ऑप्शंस आपको रेडी टू मूव इन के मिल रहे हैं और जो ऑप्शंस आपके सामने वो हम आपको दे रहे हैं वो है KSB royal Heights project, आप देख सकते हैं के सोनी बिल्डर्स एंड प्रमोटर्स का, साथ ही आप देख सकते हैं सनी हाइट्स प्रोजेक्ट। और तीसरा विकल्प जो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है SBB group का जो है नॉर्थ वैली। और अगला सवाल हमारे पास हमसे पूछने जा रहे हैं सागर सहानी, जो हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। जी सागर, पूछिए अपना सवाल।
जी, मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं गुड़गांव में प्रॉपर्टी देख रहा हूँ 2 BHK और मेरा बजट है अराउंड 50 लैक्स।
जी बिल्कुल, तो इस बजट में गुड़गांव में कहाँ इनको प्रॉपर्टी मिल सकती है आकाश?
देखिए, 30 लाख का बजट तो गुड़गांव के लिए काफ़ी मुश्किल है, बट अगर आप देखें तो 30 से 50 लाख के बीच में आपको कुछ ऑप्शंस हैं जो आपको मिल सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत दूर नहीं जाना पड़ेगा। अगर आप द्वारका एक्सप्रेसवे को देखें तो द्वारका एक्सप्रेसवे के आसपास में कई कई ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि 4-4,500 हज़ार रुपये की रेंज में आपको मिल जाते हैं, तो आप उन ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर हम द्वारका एक्सप्रेसवे की मार्केट की बात करें तो ये काफ़ी अच्छी लोकेशन पे स्थित है और इसमें अगर आप CBD जैसे साइबर सिटी है या हीरो होंडा चौक है, ये काफ़ी करीबी मौजूद है। और यहाँ से अगर आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट की भी बात करें तो ये काफ़ी अच्छा एक्सेसिबिलिटी है NH8 की तरफ या फिर एयरपोर्ट की तरफ। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो द्वारका एक्सप्रेसवे में टोटल 47 प्रोजेक्ट्स हैं जिसके अंदर टोटल इन्वेंट्री 24,793 यूनिट्स की है और अनसोल्ड इन्वेंट्री 9,939 यूनिट्स की है और इन्वेंट्री ओवरहैंग इस मार्केट का तकरीबन 69 से 70 महीनों का है और वेटेड एवरेज प्राइस इस मार्केट का 6,872 रुपये पर स्क्वायर फीट का है। इस मार्केट में 0% ग्रोथ हुई है अगर हम एनुअलाइज्ड रिटर्न के हिसाब से देखें पिछले 3 सालों में। तो मैं जो एरियाज़ आपको रेकमेंड करूंगा वो सेक्टर 37C या 37D में रेकमेंड करूंगा, because ये वाला एरिया है जो हीरो होंडा चौक से भी अच्छी तरह कनेक्टेड है। और अगर आप प्राइसेस की बात करें तो ओवरऑल द्वारका एक्सप्रेसवे के जो प्राइसेस हैं उससे काफ़ी नीचे प्राइसेस हैं और आपको यहाँ पे काफ़ी रेडी टू मूव इन विकल्प भी मिल जाएंगे। तो पहला प्रोजेक्ट जो मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो है ILD spire Greens, जो कि ILD millennium private limited का है। ये सेक्टर 37C में है और 4,189 रुपये पर स्क्वायर फीट का इसका प्राइस है। इसमें टोटल 564 यूनिट है और दिसंबर 2016 में इसका पोजेशन होने वाला है। और इसमें आपको ये 15 एकड़ की एक डेवलपमेंट है। इसमें आपको सारी फैसिलिटीज़ जैसे कि club house, swimming pool, gymnasium, ये सब आपको मिल जाएंगे। दूसरा प्रोजेक्ट जो है वो भी ready to move in project है, Takshila Heights by Piedmont Development Private Limited. ये सेक्टर 37C में है और इसका प्राइस 4,400 रुपये पर स्क्वायर फीट है। उसमें टोटल यूनिट 560 के करीब टोटल यूनिट्स हैं और इसमें 2 BHK आपको 1135 स्क्वायर फीट का मिल जाएगा। ये भी एक रेडी टू मूव इन है। इन दोनों प्रोजेक्ट्स में बिल्डर्स के पास भी इन्वेंट्री अवेलेबल है। अगर आप जाके बिल्डर से भी नेगोशिएट करेंगे तो हो सकता है आपके प्राइस के करीब की प्राइस में आपको एक अच्छा घर मिल जाए।
तो आपके लिए दो ऑप्शंस लेकर आए हैं आपके बजट को ध्यान में रखते हुए, नोट कर लीजिए। पहला है ILD spire Greens, ये ILD millennium private limited की तरफ से है, और दूसरा है पीडमोंट डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड का तक्षशिला हाइट्स। तो ये दो ऑप्शंस हैं जो आपको सूट करता है उसमें पैसा लगा लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ले लेते हैं। हमें ईमेल के जरिए भेजा है अनुज श्रीवास्तव ने। उनका कहना है कि उन्हें 2 या 3 BHK flat चाहिए या फिर रो हाउस भी चलेगा। गुजरात में वडोदरा में वो ढूंढ रहे हैं। उनका बजट 45 लाख का है। तो सबसे पहले तो बजट को देखते हुए और जिस तरह की रिक्वायरमेंट्स है, क्योंकि किस तरह की यूनिट हो इस पर ये ज़्यादा इनकी बंदिशें नहीं है, लेकिन इलाका इस बजट के हिसाब से आपके हिसाब से कौन सा बेहतर रहेगा?
देखिए, अगर इस प्राइस रेंज में हम देखें तो जो वडोदरा में ईस्टर्न साइड पे अजवा जो लोकेशन है हम उसको रेकमेंड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको इस प्राइस रेंज में आपको अच्छी फैसिलिटीज़ वाला एक अच्छा यूनिट मिल सकता है। और अजवा को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी स्कूल्स, कॉलेजेस और इंस्टीट्यूशंस अच्छी तरह से एक्सेसिबल हैं और यहाँ का जो कनेक्टिविटी है वो बाकी सारे वडोदरा के साथ अच्छी तरह से कनेक्टेड है ये एरिया। सो आप अजवा में निवेश कर सकते हैं। और अगर हम लोकेशन की बात करें तो जो नियरेस्ट CBD है वो तकरीबन 10 किलोमीटर की दूरी पे है और L&T knowledge park Ajwa के अंदर ही है। और जो अजवा रोड है वो हर तरह से वडोदरा को कनेक्ट करती है यहाँ पे रहने वालों के लिए। और अगर हम आंकड़ों को देखें तो अजवा में तकरीबन 15 प्रोजेक्ट हैं टोटल और 3382 यूनिट्स की टोटल इन्वेंट्री है और अनसोल्ड इन्वेंट्री 1729 यूनिट्स की अनसोल्ड इन्वेंट्री है। 36 महीने का ओवरहैंग है, inventory overhang. Weighted average price यहाँ पे 2411 रुपये पर स्क्वायर फीट का है और एनुअलाइज रिटर्न इस मार्केट ने तकरीबन 14% का एनुअलाइज रिटर्न पिछले 3 साल में देखा है। तो अच्छी ग्रोथ एक प्राइस की इस एरिया में हुई है। तो अगर हम कुछ प्रोजेक्ट्स को रेकमेंड करना चाहें तो पहला प्रोजेक्ट जो हम आपको रेकमेंड करते हैं वो है Kanha city by Kanha group, जो कि 2194 रुपये पर स्क्वायर फीट पे है। इस पे इसके टोटल इन्वेंट्री तकरीबन 400 यूनिट्स की है जो कि 11 विंग्स में बनी हुई है। ये एक ready to move in project है और 3 BHK आपको इसके अंदर 1550 स्क्वायर फीट का मिल जाएगा। आपको इसमें एमेनिटीज़ मिलेंगी, children play area, power backup, swimming pool और जिम। दूसरा प्रोजेक्ट जो हम आपको रेकमेंड करते हैं वो है Dove Deck by Milestone Developers. ये रमेशरा रोड अजवा के ऊपर लोकेटेड है। इसमें इसका प्राइस 2518 रुपये पर स्क्वायर फीट है और इसमें टोटल इन्वेंट्री 360 यूनिट्स की टोटल इन्वेंट्री है। आपको इसमें 2 BHK तकरीबन 1350 स्क्वायर फीट का मिल जाएगा और इसमें अभी की इन्वेंट्री 360 है, बट जब ये पूरा डेवलपमेंट बन के तैयार होगा तो तकरीबन 880 यूनिट की टोटल इन्वेंट्री इस प्रोजेक्ट में आएगी। और इसमें आपको कुछ टावर्स आपको रेडी टू मूव इन भी मिल जाएंगे और कुछ टावर्स अंडर पोजेशन है। तो इसमें भी आपको काफ़ी एमिनिटीज़ जैसे कि 24/7 power backup, uninterrupted water supply and power backup, ये सब आपको इसके अंदर मिल जाएगा। तीसरा प्रोजेक्ट जो हम आपको रेकमेंड करेंगे वो है Ananta lifestyle by Ananta builders. इसका प्राइस थोड़ा कम है, इसका प्राइस है 1739 रुपये पर स्क्वायर फीट। इसमें टोटल यूनिट्स 124 हैं, जिसके अंदर 7 टावर में बना हुआ है और ये एक लो राइज डेवलपमेंट है G+4 structure की। तो इसमें आपको एक अच्छा पेंट हाउस जो कि 1920 स्क्वायर फीट का है वो आपको मिल सकता है। इसकी एक अच्छी खासियत ये है कि ये बहुत अच्छी तरह से कनेक्टेड है NH 8 की तरफ। तो आप इन तीनों में से किसी भी प्रोजेक्ट में निवेश कर सकते हैं।
तो अजवा में आप अपनी प्रॉपर्टी चुन सकते हैं। 3 विकल्प हम आपके लिए लेकर आए हैं आपके बजट में। इस बजट में आपको 3 BHK का फ्लैट भी मिल रहा है, तो एक अच्छा टिकट साइज आपको फ्लैट मिल जाएगा। इसमें Kanha city by Kanha group आप देख सकते हैं, डोव डेक आप देख सकते हैं और तीसरा प्रोजेक्ट जो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है अनंता बिल्डर्स का अनंता लाइफस्टाइल।